नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में एक और नया यूनिक गैजेट लेके हाजिर हूँ आप सभी के लिए। आज के इस वीडियो में जो हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो है एक Power bank का। ये जो Power bank है कोई नॉर्मल सा Power bank नहीं है। प्रोडक्ट को अनबॉक्सिंग करते करते इसके सारे फीचर्स मैं आप लोगों को बताऊंगा, ओवरऑल प्रोडक्ट कैसा है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ यूनिक सा लुक दिया गया है, ऊपर में गियर टाइप का आप लोग देख सकते हैं, साथ ही में यहाँ पे एक छोटा सा डिस्प्ले टाइप का भी देखने को मिल रहा है। जो प्रोडक्ट है उसका नाम है cybertron स्पिन। ये एक टेन थाउजेंड मिली एम्पियर का Power bank है और ये कोई नॉर्मल Power bank नहीं है, ये एक magsafe Powerbank है जिसको आप लोग आईफोन के साथ में डायरेक्टली कनेक्ट करके आईफोन को वायरलेसली चार्ज कर सकते हो। और यहाँ पे मैगसेफ प्रोडक्ट होने के कारण यहाँ पे ये आईफोन के बैक के अंदर में चिपक के रह जाता है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो बॉक्स के अंदर यहाँ पे कुछ डिटेल्स मेंशन है, आप लोग चाहे तो वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। आगे सारे डिटेल्स मैं आप लोगों को बता दूंगा। चलिए यहाँ पे बॉक्स को ओपन करने के बाद एक ब्लैक कलर का आप लोगों को यहाँ पे और बॉक्स देखने को मिलता है और इस बॉक्स के अंदर से यहाँ पे हमारा Power bank देखने को मिलता है। यहाँ पे ये है Power bank, साइज़ देख सकते हो आप लोग, ये मेरा आईफोन 15 है 6.1 इंच का डिस्प्ले के साथ में, और देख सकते हो साइज़ इसके साइड में कैसा दिख रहा है। इसके बाद यहाँ पे बॉक्स के अंदर फर्दर अंदर जाया जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं एक यूएसबी केबल मिल जाएगा। यहाँ पे USB A to USB C cable power bank को चार्ज करने के लिए, या फिर आप लोग इससे स्मार्टफोन्स को भी चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक कार्ड देखने को मिलता है Nu republic का। ये जो प्रोडक्ट है Nu republic के तरफ से है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। Power bank का नाम है cybertron स्पिन। चलिए अभी प्रोडक्ट तो अनबॉक्स हो चुका है, अभी हमारे प्रोडक्ट को अच्छे से देख लेते हैं। तो देख सकते हैं ये है बेसिकली Power bank. देख सकते हो काफ़ी एक फ्यूचरिस्टिक लुक आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। और ये जो ऊपर में देख सकते हो आप लोग, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कुछ साल पहले यहाँ पे fidget spinners आए थे और यहाँ पे Power bank के ऊपर ही आप लोगों को fidget spinner देखने को मिल जाएगा। इस Power bank से आप लोग फ़ोन को सिर्फ चार्ज ही नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे टाइम पास भी आप लोग काफ़ी अच्छे से इस तरह से कर सकते हैं। और ये जो fidget spinner है यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी हाई क्वालिटी है। यहाँ पर देख सकते हैं ईजीली ये रुकता नहीं है और काफ़ी स्मूथली घूमता है, और जब घूमता है कोई भी आवाज़ वगैरह नहीं होता है। तो टाइम पास करने के लिए आप फिजेट स्पिनिंग कर सकते हैं यहाँ पे। मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, इससे पहले भी मैं यूज़ कर चुका हूँ, तो ओवरऑल काफ़ी कूल लगता है। और यहाँ पे एक बटन आप लोगों को देखने को मिल जाता है, साथ ही में एक एलईडी इंडिकेटर भी है। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो बैटरी परसेंटेज है वो आप लोगों को दिखा देता है कितना परसेंटेज बैटरी बाकी है। इसके अलावा भी जब पीडी चार्जिंग होता है तो पीडी चार्जिंग का यहाँ पे सिंबल भी शो करता है। ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे तीन पोर्ट आप लोगों को मिलेगा।
एक तो है नॉर्मल यूएसबी ए पोर्ट, दूसरा यूएसबी सी पोर्ट है, साथ ही में यहाँ पे आप लोगों को एक लाइटनिंग पोर्ट भी देखने को मिलता है। ये बेसिकली आईफोन के लिए है, तो आईफोन के लिए यहाँ पे लाइटनिंग पोर्ट भी दिया गया है। अगर आप लाइटनिंग पोर्ट कैरी कर रहे हैं तो उससे आप लोग डायरेक्टली इसको चार्ज कर सकते हैं और इससे आप अपने आईफोन को भी अलग से चार्ज कर सकते हैं अगर आप लोग मैगसेफ से चार्ज नहीं करना चाहते। और इस तरह में देख सकते हैं मैग्नेट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा और इसी मैग्नेट के सहारे यहाँ पे आईफोन के बैक के अंदर चिपक जाता है। साइड में देख सकते हैं Nu republic लिखा गया है, इस साइड में भी Nu republic लिखा गया है। और साइज देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ पे थिक नहीं है, जो स्मार्टफोन है उससे थोड़ा थिक है यहाँ पे। और इसको जब आप लगाएंगे तो देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे फिक्स हो जाता है और देख सकते हैं यहाँ पे गिरता नहीं है और लगाने के तुरंत बाद चार्जिंग भी चालू हो जाता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से अगर आप लोग देखेंगे जोड़ लगाने से भी गिरता नहीं है। तो अच्छी क्वालिटी का मैग्नेट है, आप लोग इस तरह से इसको ईजिली कैरी कर सकते हो, इस तरह से भी नहीं गिरता है। और आप लोग लेकिन इस तरह से अगर आप लोग रखना चाहते हो फ़ोन को तो ये थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा क्योंकि पीछे में यहाँ पे ये जो स्पिनर है इसके वजह से यहाँ पे रखना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। अभी चार्ज पे लगाने के बाद देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो पीडी चार्जिंग यहाँ पे शो हो रहा है, तो वायरलेसली भी यहाँ पे पीडी चार्जिंग का सपोर्ट हो जा रहा है, जो कि अच्छी बात है। और देख सकते हो यहाँ पे वायरलेसली चार्ज हो रहा है, तो इस तरह से फिक्स करके आप लोग इजीली चार्ज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे, देख सकते हो यहाँ पे मैगसेफ का यहाँ पे इंडिकेटर दिखा रहा है। तो इस तरह से आप लोग चार्जिंग भी कर सकते हो, साथ ही में इसको इस तरह से fidget spinning भी कर सकते हो। यहाँ पे जो चार्जिंग स्पीड है वो आप लोगों को 15 वाट का वायरलेस चार्जिंग देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आप लोग यहाँ पे यूएसबी ए या टाइप सी पोर्ट यूज़ करते हैं तो 22.5 वाट का आप लोगों को चार्जिंग स्पीड देखने को मिलेगा। काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है, बहुत ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है। और यहाँ पे और एक चीज़ है, इसको आप लोग कवर के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। हालांकि आपके कवर को मैगसेफ सपोर्टेड कवर होना चाहिए। जैसे देख सकते हैं ये मैग्नेटिक केस है केसोलॉजी का, तो ये एक मैगसेफ केस है। तो अगर आप लोग इस तरह कोई केस यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे भी चिपक जा रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे भी ईजिली चिपक जा रहा है। अभी यहाँ पे सिर्फ ये चिपकता ही नहीं है, अगर आप लोग फ़ोन को केस के अंदर रखते हो तो इसके सहारे आपका चार्जिंग भी होगा। देख सकते हैं यहाँ पे चार्जिंग भी हो रहा है और यहाँ पे मेरा केस ऑन है, देख सकते हो यहाँ पे पीडी चार्जिंग हो रहा है। यहाँ पे इस Power bank का और एक ख़ास बात है, यहाँ पे ये जो Power bank है इसमें आप लोग मल्टीपल इनपुट के साथ चार्ज कर सकते हो, यानी कि लाइटनिंग पोर्ट से भी आप लोग इसको चार्ज कर सकते हो, टाइप सी से भी आप लोग इसमें चार्ज कर सकते हो। तो इन दोनों में से कोई भी केबल आप लोग अगर कैरी कर रहे हो तो आराम से इस Power bank को चार्ज कर सकते हो और Power bank से इजीली अपने फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो तो। और यहाँ पे ये मैगसेफ चार्जर तो है ही, लेकिन इससे आप लोग किसी दूसरे फ़ोन को जिसमें वायरलेस चार्जिंग सपोर्टेड है उसको भी चार्ज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मेरे पास सैमसंग का एस ट्वेंटी थ्री है, तो इसके अंदर भी आप लोग चार्जिंग कर सकते हो।
देख सकते हो वायरलेसली चार्जिंग स्टार्ट हो गया है। हालांकि यहाँ पे मैगसेफ की तरह काम नहीं करता है क्योंकि मैग्नेट नहीं है यहाँ पे फ़ोन के अंदर में, लेकिन अगर आप लोग वायरलेसली चार्ज करना चाहोगे तो वायरलेसली चार्ज आप लोग इसको कर पाओगे। और यहाँ पे सिर्फ सैमसंग ही नहीं, जो भी फ़ोन वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करता है उस फ़ोन के अंदर भी, भी आप लोग यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अगर आपके पास दो तीन फ़ोन है जिसके अंदर वायरलेस चार्जिंग है और उसमें से एक आईफोन भी है तो डेफिनेटली ये Power bank आपके काफ़ी यूज़ में आएगा। एक तो आप लोग आईफोन को ईजिली चार्ज कर सकते हो इसमें से, इसके अलावा दूसरे फ़ोन को भी आप लोग वायरलेसली चार्ज कर पाओगे। अभी अगर चार्जिंग स्पीड के बारे में बात करें तो 15 वाट के हिसाब से यहाँ पे चार्ज होता है वायरलेसली, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी क्विकली भी चार्ज हो जाता है। लेकिन एक चीज़ मैंने नोटिस किया है जो कौन आप लोग बोल सकते हो, यहाँ पे जो परसेंटेज आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे टेन थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी है, तो इसके हिसाब से अराउंड वन परसेंट में यहाँ पे टू परसेंट फ़ोन चार्ज हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जब भी मैंने देखा है, जब भी यहाँ पे वन परसेंट चार्ज कम होता है, वन परसेंट बैटरी यहाँ पे Power bank कम होता है, तो यहाँ पे वन परसेंट चार्ज होता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन को ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट अगर चार्ज करेंगे तो आपका ये जो Power bank है फुल्ली डिस्चार्ज हो जाएगा। लेकिन और एक चीज़ देखा है मैंने, अगर आप लोग वायर्ड चार्ज करते हैं तो वायर्ड चार्जिंग के केस में यहाँ पे नॉर्मली जैसा चार्ज लूज़ करना चाहिए Power bank को वैसे ही चार्ज लूज़ करता है, यानी कि दो से ढाई बार आप लोग अपने फ़ोन को, आईफोन को चार्ज कर पाएंगे इस Power bank के सहारे अगर आप लोग वायर्ड चार्ज कर रहे हैं। लेकिन वायरलेसली अगर आप लोग चार्ज करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा बहुत चार्ज लॉस होता है, उसकी वजह से यहाँ पे आप लोगों को अल्टीमेट यहाँ पे चार्जिंग बैकअप देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि कन्वीनियंस के हिसाब से आप लोग इस तरह से चार्जिंग कर सकते हैं, केबल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक ही बार में आप लोग मैक्सिमम एक से डेढ़ बार ही चार्ज कर पाएंगे। देख सकते हो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, यहाँ पे फोर्टी थ्री परसेंट हुआ है और नाइनटीन परसेंट से मैंने फ़ोन चार्ज करना चालू किया था, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट हुआ है, यानी कि एक परसेंट के हिसाब से यहाँ पे कमता रहता है। यहाँ पे Power bank पे एक परसेंट घटेगा तो यहाँ पे फ़ोन के अंदर एक परसेंट बढ़ेगा, ऐसे करके चार्ज होता है। तो वायरलेसली चार्ज करने पे बैकअप थोड़ा सा कम मिलेगा, यही इसका एक कॉन है। बाकी ओवरऑल प्रोडक्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा, एक यूनिक लुक के साथ, fidget spinning के साथ में, बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स के साथ में आप लोगों को ये Power bank देखने को मिलता है। यहाँ पे आप लोग पास थ्रू चार्जिंग भी कर सकते हो, यानी कि Power bank को चार्ज करते करते आप अपने फ़ोन को चार्ज भी कर सकते हो, वायरलेसली भी चार्ज कर सकते हो, वायर के साथ भी चार्ज कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और Power bank की प्राइस के बारे में बात करें तो यहाँ पे यहाँ पे टेन थाउजेंड मिली एम्पियर का Power bank, वो भी magsafe के साथ में थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है, generally three to four thousand price रह जाता है, लेकिन यहाँ पे इसका प्राइस रहेगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। अगर आप लोग परचेस करना चाहोगे तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आके आप लोग परचेस कर सकते हो। हो सकता है कि यहाँ पे डायरेक्टली Amazon और Flipkart पे आप लोगों को नहीं मिलेगा, Nu republic के जो वेबसाइट है वहाँ से डायरेक्टली आके आप लोग ऑर्डर कर सकते हो, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद है ये Power bank का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले। आपके आईफोन के लिए काफ़ी अच्छा गैजेट है जो आप लोग टाइम पास के लिए भी यूज़ कर सकते हो।
और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही शेयर करना दोस्तों साथ। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।